नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ anshika. दिल्ली में आए दिन उपराज्यपाल और दिल्ली सरकार के बीच कोई नया बवाल खड़ा हो जाता है। केंद्र के अध्यादेश से तो केजरीवाल पहले से ही बौखलाए हुए हैं। भले ही दिल्ली में Supreme Court का फैसला पलटते हुए केंद्र के अध्यादेश से पावर फिर से एलजी के हाथों में चली गई है, लेकिन पावर की जंग अब भी दिल्ली में खत्म नहीं हुई। अब नया तमाशा केजरीवाल ने एलजी के एक और आदेश पर शुरू कर दिया है, जिसके तहत एलजी ने पहले केजरीवाल के लगभग 400 चहेतों को बर्खास्त कर दिया था और अब उन लोगों को मिलने वाले वेतन पर भी रोक लगा दी है। इस पर केजरीवाल ने फिर से बिलबिलाना शुरू कर दिया है। Supreme Court से मदद की भीख मांगने लगे हैं। केजरीवाल ने फिर एक बार एलजी के आदेश पर छाती पीटना शुरू कर दिया है। वहीं अध्यादेश पर दिल्ली सरकार की ओर से लगाई गई याचिका पर भी अब जल्द सुनवाई होने वाली है। ऐसे में एलजी और केजरीवाल के बीच की नई जंग पर तमाम सवाल सुलग रहे हैं। एलजी ने क्यों किया केजरीवाल के चहेतों को बर्खास्त? केजरीवाल ने क्यों मांगी Supreme Court से मदद? एलजी के फैसले पर क्यों बिलबिलाए केजरीवाल? अध्यादेश की जंग क्या जीत पाएगी दिल्ली सरकार? ये सवाल इसीलिए सुलग रहे हैं क्योंकि केजरीवाल ने अपने मनमाने ढंग से दिल्ली सरकार के कई विभागों में जो अपने चहेतों को नियुक्त किया था, उन्हें एलजी ने पहले तो बाहर का रास्ता दिखा दिया और अब उनके वेतन और उन्हें मिलने वाली सेवाओं पर भी रोक लगा दी। खुद को दिल्ली का बॉस समझते हुए केजरीवाल ने एलजी की स्वीकृति के बिना ही दिल्ली सरकार और उससे जुड़े विभागों में सलाहकार, परामर्शदाता, सीनियर रिसर्च फेलो, विशेषज्ञ और अन्य पदों पर चार सौ सैंतीस लोगों को नियुक्त कर दिया और ये सभी लोग aam aadmi party के कार्यकर्ता ही थे। यानी एलजी की मंजूरी लिए बिना ही दिल्ली सरकार ने ये फैसला कर लिया, वो भी तब जब केंद्र दिल्ली में अध्यादेश ले आई और फिर दिल्ली सरकार ने इसके खिलाफ याचिका भी डाल दी। Supreme Court के फैसले का भी केजरीवाल से इंतजार नहीं हुआ। ऐसे में एलजी ने केजरीवाल को सबक सिखाते हुए इन लोगों को बाहर का रास्ता दिखा दिया। इस मामले में सेवा विभाग की ओर से आदेश जारी करते हुए इन लोगों को मिलने वाली सेवाओं को तुरंत रद्द करने के आदेश जारी कर दिए गए। इसी को लेकर Arvind Kejriwal ने फिर से बिलबिलाना शुरू कर दिया है और फिर से Supreme Court के आगे रोना गाना शुरू कर दिया। केजरीवाल ने सेवा विभाग की ओर से जारी आदेश को लेकर मामले का सारा ठीकरा एलजी पर फोड़ते हुए ट्वीट किया।
ये दिल्ली सरकार और उसकी सेवाओं का पूरी तरह से गला घोट देगा। मुझे नहीं पता कि ये सब करके माननीय एलजी को क्या हासिल होगा। मुझे उम्मीद है कि माननीय Supreme Court इसे तुरंत रद्द कर देगा। एलजी और दिल्ली सरकार के बीच अब ये नया बवाल ऐसे समय पर शुरू हुआ है जब दोनों में सेवाओं पर अधिकार को लेकर पहले से जंग चल रही है। जो अधिकारी केजरीवाल के घोटालों की फाइलों के पन्ने पलट रहा है, उसी अधिकारी की ओर से जारी किए गए आदेश के बाद इन लोगों को बर्खास्त कर दिया गया है, जिससे केजरीवाल को और भी ज्यादा मिर्ची लगने लगी है। सेवा विभाग की ओर से जारी आदेश में क्या कहा गया? दरअसल ये मामला सामने आते ही दिल्ली सरकार के सेवा विभाग में विशेष सचिव राजशेखर ने इसे लेकर लिखित आदेश जारी कर दिया था। वित्त विभाग को लिखे गए पत्र में साफ कहा गया कि इन पदों पर लोगों की तैनाती बिना मंजूरी के की गई है, इसीलिए इनका वेतन तुरंत रोक दिया जाए। इसके साथ ही इनकी सेवाएं तत्काल रूप से बंद भी कर दी जाए। दिल्ली सरकार से जुड़ी विधानसभा, योजना विभाग, दिल्ली जल board, Delhi park and garden society, Delhi state cancer institute, DTC, महिला एवं बाल कल्याण विभाग, पर्यावरण समेत अन्य एवं स्वायत्त निकायों में कुछ लोगों को रखा गया। इसके अलावा दिल्ली सरकार के विभिन्न विभागों और एजेंसियों में फेलो, सहायक फेलो, सलाहकार, उप सलाहकार, विशेषज्ञ, सीनियर रिसर्च ऑफिसर, कंसल्टेंट इत्यादि पदों पर केजरीवाल के चहेतों की नियुक्ति हुई। विशेष सचिव अपने पत्र में उन्होंने ये भी लिखा कि नियमानुसार इन सभी पदों पर तैनाती से पहले उपराज्यपाल की मंजूरी लिया जाना जरूरी था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया और नियमों की अनदेखी कर इन्हें बैठाया गया। इतना ही नहीं, तैनाती के दौरान एससी, एसटी, ओबीसी कैंडिडेट के लिए आरक्षण के नियमों का भी पालन तक नहीं किया गया। मनमाने ढंग से बस अपने लोगों को नियुक्त करने के चलते दिल्ली सरकार ने बाकी लोगों के अधिकारों का गला घोंट दिया। इसीलिए तत्काल प्रभाव से इस तरह के पदों पर तैनाती पाने वाले सभी लोगों के वेतन रोके जाने के आदेश जारी कर दिए गए। इसके साथ ही ये भी कहा गया कि इनकी सेवाएं आगे से ना ली जाएं और अगर किसी भी विभाग में इनकी सेवाओं को जारी रखा जाता है या फिर वेतन जारी किया जाता है तो फिर संबंधित विभाग के अधिकारी के खिलाफ आदेशों का उल्लंघन करने के मामले में कार्रवाई होगी। पत्र में साफ कहा गया कि फेलो और सलाहकारों की नियुक्ति दिल्ली सरकार नहीं कर सकती। ऐसा करने से पहले एलजी विनय कुमार सक्सेना से मंजूरी लेने को कहा गया है। सभी विभागों और बोर्डों से कहा गया है कि वो बिना पूर्व मंजूरी के किसी को फेलो और सलाहकार के रूप में काम पर नहीं रख सकते। सरकार से जुड़े विभागों में सड़सठ, निगमों में 133, विभाग एवं संगठनों में दो पदों पर इन लोगों की तैनाती की गई थी। सलाहकार के तौर पर दो लाख पैंसठ हजार रुपए प्रति माह, परामर्शदाता को एक लाख पच्चीस हजार रुपए प्रति माह, फेलो को एक लाख पच्चीस हजार रुपए प्रति माह तक का वेतन मान दिया जा रहा था। यानी पद के हिसाब से इन लोगों को साठ हजार से दो लाख पैंसठ हजार प्रति महीने के हिसाब से भुगतान किया जा रहा था और ये सब केजरीवाल की मेहरबानी से किया जा रहा था। इससे पहले एलजी ने इन सभी लोगों को बर्खास्त कर दिया था, जिस पर तो केजरीवाल बिलबिलाए ही, लेकिन इनके वेतन को रोके जाने को लेकर भी उन्होंने रोना गाना शुरू कर दिया। एलजी के आदेश पर केजरीवाल क्यों बिलबिलाए? दरअसल दिल्ली में केंद्र के अध्यादेश के बाद से ही एलजी और केजरीवाल के बीच अधिकारों पर छिड़े विवाद को और भी हवा मिल गई। केजरीवाल अब बस बेगानी शादी में दीवाने अब्दुल्ला की तरह हरकतें कर रहे हैं। उनका दूर दूर तक अधिकारों से लेना देना नहीं है, लेकिन फिर भी वो नियमों का उल्लंघन कर एलजी की मंजूरी के बिना ही लोगों को तैनात करने में लगे हैं। केजरीवाल उस भ्रम को सच साबित करने में लगे हैं जिसमें वो ये सोचते हैं कि दिल्ली में पावर अब भी दिल्ली सरकार के हाथों में है, जबकि केंद्र के अध्यादेश के बाद Supreme Court का फैसला तो पूरी तरह से पलट ही गया और केजरीवाल के हाथों से सारे अधिकार छिन गए। अब सच्चाई ये है कि किसी भी नियुक्ति या किसी भी फैसले को लागू किए जाने से पहले दिल्ली सरकार को एलजी की मंजूरी लेना जरूरी है। अधिकारों से केजरीवाल का अब दूर दूर तक लेना देना नहीं है, लेकिन फिर भी केजरीवाल एलजी से पंगा लेने में पीछे नहीं रहते हैं और फिर अपने ही कारनामों पर रोना गाना शुरू कर देते हैं। अहम सवाल ये भी है कि केजरीवाल ने अपने ही लोगों को इन पदों पर नियुक्त क्यों किया? तो बात कुछ ऐसी है कि केजरीवाल अधिकार अपने हाथ में लेना ही इसीलिए चाहते हैं क्योंकि उनका एकमात्र मकसद अपने घोटालों को दबाना और दिल्ली पर काबू पाना है। अपने लोगों को अगर केजरीवाल सभी पदों पर बिठाएंगे तो उससे घोटाले करने में आसानी होगी। इसी को लेकर एलजी के एक्शन से भी केजरीवाल को मिर्ची लग रही है। सीधी बात है कि इन लोगों की सेवा समाप्त होने का सीधा असर दिल्ली सरकार के कामकाज पर होगा। यही वजह है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री ने एलजी वी के सक्सेना के आदेश को दिल्ली सरकार और उसकी सेवाओं का गला घोटने वाला करार दिया है। अध्यादेश के खिलाफ दिल्ली सरकार की याचिका पर Supreme Court में सुनवाई। वहीं अब एलजी के झटके के बाद केजरीवाल को एक और झटका लगने वाला है। वो झटका ऐसा होगा कि केजरीवाल Supreme Court का भी नाम लेना भूल जाएंगे, क्योंकि जो याचिका दिल्ली सरकार की ओर से अध्यादेश को लेकर Supreme Court में डाली गई थी, उसकी सुनवाई के लिए 10 जुलाई की तारीख तय की गई है। अब कोर्ट 10 जुलाई को दिल्ली सरकार की याचिका पर सुनवाई करेगा। दिल्ली में aam aadmi party की सरकार अध्यादेश का लगातार विरोध कर रही है। Arvind Kejriwal देश भर में घूम घूम कर अध्यादेश के विरोध में विपक्षी नेताओं का समर्थन मांग रहे हैं। उन्होंने कांग्रेस से भी अध्यादेश का विरोध करने को कहा है, लेकिन उन्हें कुछ हासिल नहीं हुआ। इतनी मेहनत करने के बाद भी जब केजरीवाल के हाथ खाली रहे तो वो Supreme Court में गिड़गिड़ाने पहुंच गए।
अब मानसून सत्र में भी अध्यादेश को लेकर Aam Aadmi Party विरोध की तैयारी कर रही है, बशर्ते आपके पास इसका विरोध करने के लिए जरूरी संख्या होनी चाहिए, जो Arvind Kejriwal के पास नहीं है, क्योंकि कांग्रेस ने अब भी Aam Aadmi Party को अपना समर्थन नहीं दिया है। इसके अलावा जिन पार्टियों का समर्थन केजरीवाल को मिला है वो अध्यादेश के विरोध के लिए काफी नहीं है। वहीं अब केजरीवाल Supreme Court से आस लगा रहे हैं कि वो इस मामले में उन्हें राहत देगा, लेकिन सवाल है कि क्या वाकई केजरीवाल की ख्वाहिश पूरी होगी? क्योंकि अध्यादेश में तो कोई ऐसी बात नहीं है जिससे सरकार को नुकसान हो रहा हो या दिल्ली को नुकसान होगा, बल्कि केजरीवाल जिस तरह से दिल्ली में अपनी मनमानी कर अपने अधिकारों का गलत इस्तेमाल कर रहे थे, वो राजधानी के लिए खतरनाक साबित हो रहा था। ऐसे में जो सुनवाई Supreme Court में होगी उसमें केजरीवाल को झटका लगने की पूरी संभावना नजर आ रही है, जिसके बाद केजरीवाल चाहे एलजी के फैसले पर छाती पीटे या दिल्ली सरकार के अधिकारों का गला घोटने जैसे बेतुके बयान दे, कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि उसके बाद ना चाहते हुए भी Arvind Kejriwal को ये तमाशा खत्म करना होगा और एलजी की मंजूरी के बाद ही दिल्ली में फैसले भी लेने होंगे। सुलगता सवाल में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। नए मुद्दे के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।